नमस्कार, मैं हूं Awanindra Ashutosh. आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे खास कार्यक्रम Jammu Jharkhand ka Ran. जिस तरह से लोकतंत्र में बहुत ही बड़ा त्यौहार के तौर पर मनाया जाता है, देखा जाता है चुनाव नतीजों को, तो आपको बता दें कि झारखंड में भारतीय जनता पार्टी ने झंडा गाड़ दिया है और जम्मू कश्मीर में भी बीजेपी ने बहुत अच्छी स्थिति बनाई है। इस चर्चा में शामिल होने के लिए हमारे साथ जुड़े हैं हमारे वरिष्ठ सहयोगी संजय मिश्रा और मोनीश खान। संजय, आपका बहुत बहुत स्वागत है। मोनीश, आप इस चर्चा में शामिल हैं, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। संजय, सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे कि ये जो बदलाव की जो खुशबू आ रही है कश्मीर में या फिर झारखंड में, तो झारखंड में तो बहुत ही कह सकते हैं कि पूरा ऐतिहासिक बदलाव देखने को मिल रहा है, लेकिन आपसे जानना चाहेंगे कि आप इन दोनों नतीजों को किस नज़रिए से देखते हैं?
देखिए, सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि जिस तरह से भारतवर्ष में साल 2014 में सबसे पहले लोकसभा चुनाव बीता, उसके बाद विधानसभा चुनाव की पारी आई, लेकिन दोनों ही चुनाव में हमें एक समानता देखने को मिली अवनिंद्र, कि जिस प्रकार से नरेंद्र मोदी की बढ़ती, बढ़ता उनका जो कदम है वह कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को जीत हासिल करवाने में मील के पत्थर की भूमिका अदा कर रहा है।
जी।
14 साल हो गए झारखंड को बन के। झारखंड का गठन 14 साल पहले हुआ था, अब तक 9 मुख्यमंत्री देख चुका है यह झारखंड। 9 बार यहां की जो 9 साल से एक छत्र राज भारतीय जनता पार्टी का था और उसके बाद फिर शुरू हुआ वहां पर वंशवाद की राजनीति। और एक प्रकार से भारतीय जनता पार्टी जो लगातार जो सफलता की पायदान चढ़ते जा रही है, उसे इस विधानसभा चुनाव में बड़े पैमाने पर जीत हासिल हुई है, या हम यूं कहें तो कमल जो है बड़े जद्दोजहद के बाद आखिरकार खिलता हुआ दिखाई दिया। और अब भारतीय जनता पार्टी एक बड़ी पार्टी बनकर उभरी है झारखंड में। वहीं दूसरी तरफ जम्मू कश्मीर की यदि बात करें तो जम्मू कश्मीर में पीडीपी और भारतीय जनता पार्टी के बीच में अभी भी कांटे की टक्कर चल रही है और खास करके जो नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी है जम्मू कश्मीर की, उसे कहीं ना कहीं वर्तमान जो परिस्थितियां हैं उससे जूझते हुए दिखाई हम वो दे रहा है और उसे समूल उखाड़ फेंकने का काम किया है भारतीय जनता पार्टी ने। एक प्रकार से भारतीय जनता पार्टी के जो नेता हैं नरेंद्र मोदी, उन्होंने चुनाव प्रचार के दौरान जितनी भी जनसभाएं की, उसके बाद कयास ये लगाया जा रहा था कि लोकसभा का जो आलम था वो इस बार देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। ठीक उसी तर्ज पर यह चुनाव संपन्न हुआ अवनींद्र, जिस प्रकार से लोकसभा का चुनाव 2014 का देखा गया, बड़े पैमाने पर सांसद जो थे।
संजय, बीच में एक तस्वीर आई थी कि जम्मू कश्मीर में बहुत बड़ी संख्या में नरेंद्र मोदी को देखने लोग आते थे, सुनने आते थे। उस दौरान सवाल किया जाता था उमर अब्दुल्ला से कि मोदी साहब को जो भीड़ आ रही सुनने, कहीं आपको तकलीफ तो नहीं है? तो उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, ये मोदी को सिर्फ सुनने आते हैं, देखने आते हैं, कोई लेना देना नहीं इनका। तो कहीं ना कहीं से उनको भी
बिल्कुल बिल्कुल सही कहा आपने। जिस तरीके से उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री अखिलेश यादव, उनके भाई की जो पत्नी है वो जिस तरीके से नरेंद्र मोदी की तारीफ करती हैं, उसे कहीं ना कहीं गाहे बगाहे हाँ। देश की जो जनता है, दे, देश की जनता ही नहीं बल्कि अब सेलिब्रिटी, चाहे पॉलिटिकल हो, चाहे फिल्म, बॉलीवुड फिल्म जगत के हो, चाहे स्पोर्ट्स से हो, तमाम अलग-अलग फील्ड से जो लोग व्यक्ति विशेष जो निकलते हैं वह नरेंद्र मोदी की कहीं ना कहीं तारीफ करते नजर आते हैं। आपको बताना चाहेंगे जम्मू कश्मीर का चुनाव काफी अहम चुनाव है। जम्मू कश्मीर में सबसे ज्यादा माइनॉरिटी जो होते हैं वह ब्राह्मण माइनॉरिटी में आता है और वहां जो मेजॉरिटी है वो मुस्लिमों की है।
जी।
मुस्लिमों की जनसंख्या बड़े पैमाने पर है, बावजूद इसके भारतीय जनता पार्टी को जो वोटिंग परसेंटेज मिला है वो बेमिसाल है और खास करके भारतीय जनता पार्टी का जो बढ़ता जनाधार है वो कहीं ना कहीं यहां देखने को मिल रहा है। अवनिंद्र, आपको एक चीज और बताना चाहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने एक संकल्प कुछ दिन पहले लिया था कि पूरे भारतवर्ष में सबसे ज्यादा सदस्य जो हैं वह जुड़े, जोड़े जाएं भारतीय जनता पार्टी से।
जी।
क्योंकि वर्तमान में पूरी दुनिया में यदि आप देखेंगे तो चीन जो कम्युनिस्ट पार्टी है उसके सदस्य सबसे ज्यादा हैं और अब उसी तर्ज पर अमित शाह के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी, जी,
अमित शाह का नेतृत्व जो है जिस उसका कितना असर पड़ा है, आपको क्या लगता है?
नेतृत्व क्षमता जो है उसी क्षमता का यह असर देखने को मिल रहा है। और खास करके बच्चा, बूढ़ा, जवान, चाहे जो भी हो, नरेंद्र मोदी का नाम कितनी सादगी से लेता है यह देखने वाली बात है। और खास करके मुस्लिम कम्युनिटी जो साफ तौर पर कहते हैं कि जो भारतीय जनता पार्टी है वो धर्म, जाति इस तरह की राजनीति करती है, लेकिन सांप्रदायिक पार्टी, सांप्रदायिकता का एक प्रकार से आरोप जो शुरू से लगते चला आ रहा है भारतीय जनता पार्टी पर, उसे भी कहीं ना कहीं से देखा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी एक दूसरी सबसे बड़ी पार्टी बनकर आई है जम्मू कश्मीर में।
सांप्रदायिक पार्टी का ठप्पा लगा है।
25 से अधिक सीटों पर अभी भी बढ़त बनाए हुए है। और जो हाल साल 2009 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी का था, अवनिंद्र ध्यान से सुनिएगा कि साल 2009 में जो जम्मू कश्मीर में विधानसभा चुनाव हुए थे उसमें जो हालत, जो स्थिति भारतीय जनता पार्टी की थी, कमोवेश वही स्थिति कांग्रेस की देखने को मिल रही है। यानी औंधे मुंह गिरते ये तमाम लोग दिखाई दे रहे हैं। और खास करके नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी जो उमर अब्दुल्ला साहब बतौर मुख्यमंत्री हैं जम्मू कश्मीर के, नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी का कहीं ना कहीं से एक प्रकार से चुपड़ा, चुपड़ा कहें तो कोई इसमें गुरेज नहीं होगा, वो साफ हो चुका है।
बिल्कुल बिल्कुल मोह भंग हो गया पूरी तरह से।
जी बिल्कुल। और उनकी, उनकी जो खास करके खुद वो दो सीटों से चुनाव लड़े थे, कुछ समय पहले मीडिया में खबरें आई थी।
लेकिन बॉडी लैंग्वेज पर हमने ध्यान किया था संजय, बीच में लगातार लग रहा था कि कहीं ना कहीं से ये जो पूरा परिवार है उसके अंदर घबराहट है।
जी बिल्कुल, सोशल मीडिया में कुछ समय पहले ये खबर चल रही थी कि उमर अब्दुल्ला साहब दो विधानसभा क्षेत्रों से चुनाव लड़ रहे हैं और दोनों ही सीटों से वो हार चुके हैं। फिर बाद में एक खबर आई कि नहीं, एक में हारे हैं, एक में जीते हैं। खास करके नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी हाशिए पर खड़ी दिखाई दे रही है और अब उसे जमीन तलाशना होगा, खास करके उस राजनीतिक पृष्ठभूमि में जो एक संवेदनशील कहा जाता है, स्वर्ग की उपमा दी गई है जम्मू कश्मीर।
बिल्कुल।
नरेंद्र मोदी के बाद आपने देखा होगा चुनाव चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए नरेंद्र मोदी ने विकास विकास का नाम जो लिया वो काफी।
विकास का रास्ता, एक उम्मीद किरण दिखाई। संजय, आपसे हम चर्चा जारी रखेंगे, आपसे हम नोटा के बारे में जानेंगे, लेकिन उससे पहले हम मोनीश खान से जानते हैं कि वाकई जम्मू कश्मीर में जो भारतीय जनता पार्टी के प्रति जो एक नया जज्बा आया जनता का, उस बारे में वो क्या सोचते हैं। मोनीश, आप बताइए कि मुसलमानों को क्या महसूस हुआ कि नरेंद्र मोदी पर उसने भरोसा किया?
देखिए, अभी तक के जिस हिसाब से नरेंद्र मोदी ने कैंपेनिंग की है और नरेंद्र मोदी की जो लहर की एक बात की जा रही थी वो लोकसभा चुनावों से की जा रही थी।
जी।
और अगर मुसलमानों की बात करें, ख़ास तौर से जम्मू कश्मीर में इस वक्त दूसरी सबसे बड़ी पार्टी उभर कर सामने आई है बीजेपी। अगर तो जम्मू कश्मीर के मुसलमानों की बात करें तो जम्मू कश्मीर के मुसलमान इस वक्त जिस हिसाब से उन्होंने वोट दिया है तो उससे ऐसा लगता है कि वो कुछ बदलाव चाहते थे, क्योंकि अभी तक जो इतिहास रहा है जम्मू कश्मीर का, वहाँ पर मुफ्ती मोहम्मद सईद की पीडीपी और नेशनल कॉन्फ्रेंस का दबदबा रहा है।
हम्म।
तो यही सोच हो सकती है वहाँ के मुसलमानों की, क्योंकि उन्होंने भारी तादाद में वोट करा, बीजेपी को दूसरी सबसे बड़ी पार्टी बनाया। तो एक यही सोच हो सकती है कि इन दोनों की ये वंशवाद किस तरीके से ख़त्म किया जाए, ये वंशवाद किस तरीके से इसको इसका खात्मा किया जाए, किस तरीके से इस पूरे परिवार परिवारवाद पर रोक लगाई जाए। तो उसी का नतीजा है कि बीजेपी आज दूसरी बड़ी पार्टी बनकर सामने आई है। और दूसरी बात मैं कहना चाहूँगा कि यहाँ पर एक कमाल की कैंपेनिंग जो लोकसभा चुनावों में भी देखी गई, महाराष्ट्र विधानसभा चुनावों में भी देखी गई और हरियाणा में चुनाव हुए उसमें भी प्रधानमंत्री मोदी ने ज़बरदस्त कैंपेनिंग की। तो एक कैंपेनिंग का नतीजा है कि इस तरीके से जो नतीजे बीजेपी के पक्ष में आए हैं कहे जा सकते हैं।
हम्म।
Awanindra,
कुल मिला के आज की तारीख में अगर आप ऐड अच्छा दिखाते हैं, विज्ञापन में आप मास्टर हैं, तो आपका उत्पादन बहुत ज़्यादा लोकप्रिय हो सकता है। संजय, आपसे हम जानना चाहेंगे कि धारा 370 को भी बड़े गंभीर तरीके से उठाने की कोशिश की थी, लेकिन विवाद इतना हुआ कि उसको ठंडा कर दिया गया। लेकिन आपको क्या लगता है कि वाकई आने वाले दिनों में कश्मीर की बात हो या झारखंड की बात हो, खासकर कश्मीर की बात बताइए, कितना बदलाव देखने को मिलेगा?
देखिए, मैं आपको सबसे पहले बताना चाहूंगा कि जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी के जो चुनावी घोषणा पत्र है उसमें उनका ये एजेंडा रहा है धारा 370 वाली जो जहां तक बात हो रही है, और इस पर कहीं ना कहीं से विवाद भी पैदा हुआ और बड़े पैमाने पर भारतीय जनता पार्टी को घेरने की कोशिश भी की गई, जिसके बाद कयास ये लगाया जा रहा था कि इसका असर विधानसभा चुनाव में देखने को मिलेगा, लेकिन हुआ ठीक इसका विपरीत, यानी कहीं ना कहीं जनता जो है वह बदलाव चाहती है और बदलाव में चाहे वह कोई भी पार्टी हो, यदि वह विकास की बात करती है तो उसे जनता स्वीकारने के लिए तत्पर है और यही हाल हुआ है भारतीय जनता पार्टी के साथ। भारतीय जनता पार्टी दोनों ही राज्यों में रिकॉर्ड तोड़ जो उन्होंने अभी सफलता हासिल की है, इसकी जितनी प्रशंसा की जाए कम है और इसका जो पूरा श्रेय जाता है कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह को जाता है। इसके साथ ही भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो लोकसभा चुनाव के दौरान तकरीबन पांच लाख किलोमीटर की यात्रा करके उन्होंने सैकड़ों जनसभाओं को संबोधित किया और रिकॉर्ड तोड़ जो पब्लिक थी, जो भीड़ थी, वह देखने को मिली अवनिंद्र।
जी।
और उसी तर्ज पर जम्मू कश्मीर के लोगों ने भी भारतीय जनता पार्टी को हाथों हाथ उठाया है और इसका असर देखने को मिल रहा है। और एक सबसे दिलचस्प बात मैं आपको बताना चाहूंगा नोटा की। कुछ समय पहले आपने जिक्र किया था कि आप पूछेंगे नोटा के बारे में।
यस।
मैं नोटा के बारे में आपको बताना चाहूंगा कि देश की जनता की किस तरह से इतना ज्यादा प्रभावित हो चुकी है कि उसके पास उसकी जो लाचारी देखने को मिल रही है कि कोई विकल्प दिखाई नहीं दे रहा है। यही कारण है कि ज्यादातर लोगों ने नोटा का प्रयोग किया। वह घर से निकले अवनिंद्र, वह पोलिंग स्टेशन भी पहुंचे, उन्होंने बटन भी दबाया, लेकिन किसी पार्टी को उन्होंने अपना वोट नहीं दिया। उन्होंने नोटा का प्रयोग किया और अपने दिल की वो जो टीस थी, जो मन का जो गुस्सा था, जो वेदना थी, वो दिखाने का प्रयास किया। क्योंकि जम्मू कश्मीर जहां एक तरफ से स्वर्ग की उपमा उसे दी गई है, तो दूसरी तरफ से वहां पर आतंकवादियों की जो गतिविधियां रोज कहीं ना कहीं देखने को मिलती है, ये एक अहम वहां का मुद्दा है और यही कारण है।
जी। बिल्कुल संजय, इस संजय इस चर्चा को हम जारी रखेंगे, लेकिन झारखंड में जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने पताका फहराया है, अमित शाह ने क्या कहा है सुन लेते हैं पहले।
उसका जो कार्य है उस पर एक तरह से ठप्पा लगाने का काम ये दोनों राज्यों की सरकार ने किया है। मैं ज्यादा कुछ कहना नहीं चाहता। जो लोग विकास के एजेंडे को बदलना चाहते हैं उनके लिए सबक है। सरकार विकास के रास्ते पे आगे बढ़ रही है, उन्होंने सरकार का साथ देना चाहिए, जनता के मैंडेट का आदर करना चाहिए और भारतीय जनता पार्टी की सरकार जो चल रही है उसको रचनात्मक कामों के अंदर पार्लियामेंट के अंदर सहयोग देना चाहिए। मैं इतनी ही बात करना चाहता हूं और मैं आप लोगों के माध्यम से दोनों राज्यों के भारतीय जनता पार्टी के सभी कार्यकर्ताओं को बड़े दिल से बहुत बहुत अभिनंदन देता हूं, क्योंकि वो कार्यकर्ताओं के बगैर ये जीत पाना भारतीय जनता पार्टी के लिए असंभव था। ये जीत का हकदार अगर कोई है तो वो भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता और नरेंद्र मोदी के प्रति लोगों की जो असीम श्रद्धा और प्रेम है, इसी के कारण भारतीय जनता पार्टी को जीत मिली। विकास के एजेंडे को पसंद किया है और जो लोग देश के मुख्य प्रवाह को विकास के एजेंडे से डाइवर्ट करना चाहते हैं उनके लिए निश्चित रूप से एक सबक है। और जहां तक मिशन 44 का सवाल है, आप थोड़ी राह देखिए, कुछ अच्छा हो। बीजेपी की सरकार बनाने का विकल्प भी खुला है, किसी को समर्थन देने का भी विकल्प खुला है और किसी की सरकार में शामिल होने का भी विकल्प खुला है। मेरी बात सुन लीजिए, मेरी बात समाप्त होने दी। तीनों विकल्प खुले हैं। भारतीय जनता पार्टी बाकी की पार्टियां जो इनिशिएटिव लेगी इसके।
तो विकल्प खुले हैं, यानी ताज़ा हवा आएगी और सरकार नई बनेगी और कहीं ना कहीं से विकास के मुद्दे को अमित शाह लगातार बल देते नजर आ रहे हैं। संजय, इस धारणा को आप किस तरह से देखते हैं, क्योंकि उन्होंने कहा कि विकास और 44 का जो मिशन है उस बारे में कुछ समय बाद उन बताएंगे, क्या कहेंगे आप?
देखिए, मिशन 44 की जहां तक उन्होंने बात करी है कि झारखंड में जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी एक सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है, तो मिशन 44 का जो आंकड़ा यानी जो 44 का जो आंकड़ा है उसके काफी करीब है, एक दो के आसपास का सिर्फ अंतर है और वह भी वह कवर कर सकती है। ये अमित शाह साहब जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं भारतीय जनता पार्टी के, वह बता रहे थे। उनके चेहरे पर जो कॉन्फिडेंस का भाव है वो साफ तौर पर दिखाई दे रहा था। और इसी के साथ साथ जिस प्रकार से जम्मू कश्मीर में भारतीय जनता पार्टी को कुल 23% वोट मिले हैं, जो अपने आप में एक बहुत ज्यादा सफल, सफल पार्टी कही जा सकती है भारतीय जनता पार्टी।
जी।
झारखंड की यदि बात करें, हमारे पास जो आंकड़ा आया है लेमन न्यूज के पास, वह 32% का आंकड़ा बता रहा है कि 32% जो वोटिंग हुई है वह भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में हुई है। अब फिर से एक बार नोटा का थोड़ा सा रह गया था, बताना चाहूंगा आपको मैं।
जी बिल्कुल
झारखंड में दो लाख चौबीस हजार के आसपास जो वोटिंग हुई है वह नोटा के तहत हुई है, यानी दो लाख चौबीस हजार लोग अपने घरों से निकलकर वोट किए, लेकिन किसी पार्टी को नहीं। उन्होंने अपने मन के गुस्से को, अपनी वेदना को प्रकट किया उस मशीन पर थम करके, नोटा का प्रयोग करके। जम्मू कश्मीर में पचास हजार के आसपास वोटिंग जो हुई है वह नोटा के तहत हुई है।
जी।
यानी हमें यह समझना होगा और खास करके देश की जनता को भी, जो लोग चुनाव के दौरान घर से निकलते नहीं हैं, उन्हें ये इस पर सोचना होगा, यदि विकल्प नहीं है आपके पास तो भी नोटा एक ऐसा ऑप्शन आपको इलेक्शन कमीशन की तरफ से दिया गया है कि उसका, उसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं।
जी।
और यही हुआ है कि नोटा का बड़े पैमाने पर इस्तेमाल किया गया है। लोग परेशान हो चुके थे, बदलाव चाहते थे और कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को उन्होंने अब के तरफ उनका जो आकर्षित होना, उनके तरफ जो, जो लगातार उनके तरफ झुकाव देखा गया, वह सिर्फ और सिर्फ अमित शाह और नरेंद्र मोदी की महाबदौलत, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी पूरे भारतवर्ष में अब सफलता के पायदान चढ़ रही है।
बिल्कुल, बाप और बेटे को भी मुद्दा बनाया था नरेंद्र मोदी ने संजय, और कहा था कि कब तक आप इन बाप बेटों को झेलेंगे, आपको नहीं लगता कि वाकई नई सुबह होनी चाहिए, नया कमल खिलना चाहिए? उसका भी बहुत असर हुआ है। लेकिन अगर हम जम्मू कश्मीर की बात करें, मोनीश खान साहब आपसे जानना चाहेंगे कि अगर भारतीय जनता पार्टी को इच्छा तो होगी ही सरकार बनाने की, किस तरह की चुनौतियां होंगी?
देखिए, <clears throat> BJP ने तो साफ कर दिया, अमित शाह ने जिस तरीके से उन्होंने साफ किया है कि गठबंधन के दरवाजे खुले हुए हैं, तो बीजेपी ने जब ने जब अपना रुख साफ किया है तो ये एक दिक्कत पीडीपी के लिए हो सकती है।
हम्म। हम्म।
वो दिक्कत ये हो सकती है, अगर वो बीजेपी के साथ जाती है तो कहीं ना कहीं पीडीपी का जो मुस्लिम वोटर है वो शायद उसे थोड़ी नाराज़गी हो, और अगर नहीं जाती है, बीजे बीजेपी के साथ नहीं जाती है तो कहीं ना कहीं केंद्र में बैठी हुई बीजेपी सरकार की नाराज़गी उसे झेलनी पड़ सकती है।
हम्म।
तो ये एक बहुत अहम जो मुश्किल हो सकती है पीडीपी के लिए ये गठबंधन करने की।
हम्म।
अवनींद्र,
अगर हम मुद्दों की बात करें तो आम आदमी किन मुद्दों को प्राथमिकता देता है संजय, ये भी बहुत अहम है, क्योंकि लगातार अगर हम जम्मू कश्मीर की बात करें तो हर आदमी को लगता है कि अब खुली हवा में सांस लेने का वक्त आ गया है और जिस तरह से माहौल बन रहा है, जिस तरह से आतंकवाद का खतरा है, जिस तरह से जम्मू कश्मीर में 370 का जो धारा है उसको लेकर आम आदमी बहुत परेशान रहता है वहाँ का, और वो भी चाहता है कि हम मुख्य धारा से जुड़ें। तो मुख्य धारा से जुड़ने में निश्चित रूप से एक सफलता मिली है भारतीय जनता पार्टी को, और अगर हम बाकी पार्टियों की बात करें तो वो भी कहीं ना कहीं से नरेंद्र मोदी की सफलता को महसूस कर रही है।
मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं, आम व्यक्ति की यदि आप बात करते हैं तो आम व्यक्ति का यही सोचना, उसकी दरकार क्या होती है? उसकी दरकार होती है रोटी, कपड़ा और मकान, अच्छी सड़कें हो, खुली हवा में अमन चैन से वह अपने परिवार के साथ गुजर बसर कर सके और साथ ही बुनियादी सुविधाएं उसे मिलती रहे।
जी। हम्म। जी।
बस यही एक आम आदमी की दरकार होती है, लेकिन वो भी उसे मिल नहीं पाती। और खास करके भारत आज सबसे ज्यादा आतंकवाद से जूझ रहा है।
हाँ संजय, आपको एक चीज़ याद दिलाना चाहूँगा कि पिछले दिनों आपको याद होगा बहुत ही भीषण बाढ़ आई थी जम्मू कश्मीर में, तब
और आपने देखा होगा कि उस भीषण बाढ़ में नरेंद्र मोदी साहब पहुंचे थे और एक हजार करोड़ रुपए के राहत पैकेज का उन्होंने जब ऐलान किया तो खुद उमर अब्दुल्ला साहब दांतों तले उंगलियां दबा लिए।
उस पर भी हाँ। हम्म। हम्म।
क्योंकि जम्मू कश्मीर का जो बाढ़ कहीं भी आए, दैविक आपदा कहीं भी आ सकती है।
कांग्रेस ने क्या आरोप लगाया बाद में? सोनिया गांधी जाती हैं, कहती है कि मोदी जी ने जो भी किया बहुत लेट किया।
देखिए, राजनीति में अपना पक्ष रखना हर उस व्यक्ति, हर उस पार्टी अपने स्वतंत्र है, अपने तरीके से रखती है।
हम्म।
विवाद पैदा करना राजनीति का एक पार्ट एंड पार्सल कहा जा सकता है, लेकिन एक स्वच्छ सुथरी राजनीति की दरकार भारतवर्ष के नागरिक चाहते हैं, वह अपेक्षा करते हैं।
जी। बिल्कुल।
राजनीति की जिस प्रकार से बात की जाती है अवनिंद्र, राजनीति की जिस प्रकार से जो समीकरण बनाए जाते हैं, राजनीति की परिभाषा वर्तमान के राजनेताओं ने मानो बदल सी दी है।
जी।
कांग्रेस पार्टी कार्यकाल 60 साल से अधिक का समय भारतवर्ष पर शासन करते हुए कांग्रेस को हुआ है, लेकिन अब तक बदलाव का स्वरूप कांग्रेस दिखा नहीं पाई।
हम्म।
100 दिन क्या पूरे हुए नरेंद्र मोदी साहब के, अभी आपने देखा होगा कि संसद के दोनों सदनों में आज शीतकालीन सत्र का आखिरी दिन, और ऐसे दिनों पर नारेबाजी की जा रही है, आपने विरोधाभास बयान प्रकट किए जा रहे हैं।
हम्म।
आप आइए संसद में बैठिए, वहां विचार कीजिए, बहस कीजिए, बहस के बाद किसी निष्कर्ष तक पहुंचिए।
और संसद के बाहर भी
लेकिन पूरा विश्व देख रहा है कि भारतीय संसद, जिसे पवित्रता का एक, एक अपने आप में वह उसका एक प्रतीक माना जाता है पवित्रता का, लेकिन उसमें लोकतंत्र के इस मंदिर में किस तरीके से नारेबाजी किए जाते हैं, किस तरह से तल्ख अंदाज में टिप्पणी और टीका किए जाते हैं।
बिल्कुल लोकतंत्र का मंदिर,
पर
और ये जो जनता परिवार बन के एक नया तमाशा देखने को देश को मिल रहा है, आपको भी तो मौका मिला था, चाहे लालू हो चाहे मुलायम हो, हाँ
बिल्कुल जंतर मंतर में आपने देखा होगा कि जंतर मंतर में झारखंड में सबसे बड़ी बात, यस मैं आपको बताना चाहूंगा कि झारखंड में सबसे ज्यादा उम्मीदें जो लगाई गई थी कि लालू प्रसाद यादव साहब, नीतीश कुमार साहब, मुलायम सिंह यादव, ये तमाम लोग एकजुट होके भारतीय जनता पार्टी को कहीं ना कहीं से धूमिल करने की पूरी कोशिश में थे, जुगत में थे, लेकिन हाशिए पर खड़े हुए ये लोग अब इस बात को सोचने पर मजबूर होंगे कि चूक कहां से हुई।
हम्म बिल्कुल, जबकि खुद हाशिए पे हैं। हाँ।
किसी जमाने में एक दूसरे से धुर विरोधी रहे ये लोग आज एक दूसरे को गले लगाने को तैयार हैं। ये आखिर कैसी राजनीति, और इस राजनीति को काफी करीब से समझना होगा, और खास करके युवा पीढ़ी को, चूंकि आने वाले दिनों में युवा पीढ़ी के कंधे पर एक बड़ी जिम्मेदारी होगी और उस जिम्मेदारी का निर्वाह।
संजय, मतदाता तो जागरूक है ही, लेकिन लालू यादव जब कहते हैं कि नरेंद्र मोदी का गणित गड़बड़ा चुका है, आपको नहीं लगता कि उनका खुद का जो गणित है वो गड़बड़ा गया है?
देखिए देखिए लालू प्रसाद यादव को एक हास्यास्पद नेता के तौर पे माना जाता है, इससे ज्यादा कुछ नहीं, मनो, मनोरंजन करने के लिए एक अच्छा चेहरा के रूप में जाना जाता है।
लोकतंत्र का जोकर कहा जाता है उनको।
लेकिन आज आवश्यकता है एक अर्थशास्त्री की, आज आवश्यकता है भारत के विकास की।
हम्म
विश्व में भारत कैसे शक्तिशाली बनेगा ये भारतवासी चाहते हैं। विकास के कई आयाम को भारतवासी देखना चाहते हैं, लेकिन ऐसा यहां हो नहीं पाता। एक तरफ विकास की बात होती है, दूसरी तरफ से उसकी जड़ें कमजोर करने की कवायद शुरू हो जाती है। जम्मू कश्मीर की जनता ने यह दिखा दिया है कि बदलाव है, वह चाहते हैं और बदलाव वह करके दिखाएंगे। लोकतंत्र में सबसे ज्यादा दो ताकतवर कहे जाते हैं, वो नेता नहीं होते, वो जनता होते हैं, जिन्हें जनार्दन की उपमा दी गई है। और अब जनता ने अपना स्टैंड क्या है वो दिखा दिया है। झारखंड में सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है भारतीय जनता पार्टी। दूसरे नंबर पर जम्मू कश्मीर में भारतीय जनता पार्टी है जो पीडीपी को लगातार टक्कर दे रही है, और वहीं उमर अब्दुल्ला की पार्टी जिसका चुपड़ा साफ हो चुका है। अब देखने वाली बात यह होगी कि पूरे जो नतीजे क्या कुछ निकल कर आते हैं और किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी दोनों ही राज्यों में अपनी सरकार बनाने में कामयाब हो पाती है।
यानी मोदी साहब ने सब जो दुश्मन है, जो विपक्षी पार्टी के लोग हैं, उनको अच्छा लंबा ब्रेक दे दिया है ताकि आप आराम कीजिए और हम राज करें।
देखिए कई बात है, 25 दिसंबर का ही मसलन के तौर पे एक नजीर के रूप में आप ले सकते हैं कि 25 दिसंबर को पूरे भारतवर्ष में क्रिसमस पूरे पूरी दुनिया में मनाया जाता है।
हम्म
लेकिन जिस प्रकार से नरेंद्र मोदी साहब ने तमाम छुट्टियां सरकारी महकमे की समाप्त करके, रद्द करके और गुड गवर्नेंस डे यानी अपने आप में एक बेमिसाल बात है।
रद्द कर दिए।
और नरेंद्र मोदी जिन राहों पे चल रहे हैं उससे भारत आने वाले दिनों में शक्तिशाली देशों के श्रेणी में कहीं ना कहीं दिखाई देगा, इसे मानना होगा। चूंकि हमने नरेंद्र मोदी को भी सुना, नरेंद्र मोदी को जो पसंद करते हैं उन लोगों को भी सुना और राजनेताओं की जो तल्ख टिप्पणियां हैं हमने वो भी सुनी। अब साफ है और विधानसभा लोकसभा दोनों चुनाव को देखने के बाद भारतीय जनता पार्टी का कमल पूरे भारतवर्ष में कहीं ना कहीं से खिलता दिखाई दे रहा है।
बिल्कुल, तो एक उम्मीद का नया सवेरा आ गया है। और मोनीश, आपसे संक्षिप्त में, संक्षेप में जानना चाहेंगे कि जम्मू कश्मीर का जो युवा है उसके सामने किस तरह का सपना है और किस तरह से वो चाहता है कि विकास हो और किस तरह से खुद को जोड़ता है वो।
देखिए, जम्मू कश्मीर की अगर मैं बात करूँ, सबसे बड़ी इस वक्त समस्या वहाँ पर आतंकवाद की है। देखिए, वहाँ का युवा आतंकवाद से जूझ रहा है, ठीक है, तो ऐसे में उसको सबसे बड़ी उसके सामने दिक्कत पेश आती है रोजगार की। उसको इस वक्त रोजगार की ज़रूरत है वहाँ के युवा को। तो वो उसी व्यक्ति को उसने चुना है कि जो उसको रोजगार दे सके। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो कैंपेनिंग की वहाँ पर, उन्होंने विकास के नाम पर ही की। यही वजह है कि दूसरी सबसे बड़ी पार्टी बनाया बीजेपी को। यही वजह है इतनी भारी मात्रा में वहाँ मतदान हुआ। यही वजह है इतनी <clears throat> भारी मात्रा में जो वोटर्स थे वहाँ बाहर निकले। तो कहीं ना कहीं युवाओं के सामने एक सबसे बड़ी जो मांग है वो यही है कि जो भी आए उन्हें रोजगार दे, उनके लिए अच्छी जो जो वहाँ पर इस वक्त आतंकवाद की सबसे बड़ी समस्या है उसको ख़त्म करे। तो यही वहाँ का युवा जो है वो सोचता है।
कुल मिला के रोजगार और विकास की बात हो रही।
बिल्कुल।
संजय, आपसे जानना चाहेंगे कि चुनौतियां क्या होंगी नई सरकार के सामने, अगर जो भी सरकार बनेगी?
देखिए, त्रिशंकु की सरकार की अटकलें हैं और साफ तौर पर जब गठबंधन की सरकार बनती है तो काफी कुछ चुनौतियां होती हैं। आपने देखा होगा कि अटल बिहारी वाजपेयी साहब की जब सरकार केंद्र में की जब जब उनकी ताजपोशी की गई थी तो उस समय कई चुनौतियां उनके सामने थी।
जी
कारण सिर्फ एक था कि वहां कई पार्टियों को मिलाकर एक गठबंधन के तहत पार्टी वहां स्थापित की गई थी केंद्र में। लेकिन अगले साल बिहार में चुनाव होने हैं और अगले साल भारतीय जनता पार्टी का जो लगातार जो परचम लहरा रहा है, इसका जो आने वाले समय में जो चरित्र देखने को मिलेगा, जो उसका भविष्य देखने को मिलेगा, वो किस प्रकार का बिहार में होगा, यह भी काफी महत्वपूर्ण होगा भारतीय जनता पार्टी के लिए।
जी बिल्कुल बिल्कुल हाँ।
अवनिंद्र।
तो आने वाला वक्त तय करेगा कि और भी किस तरह से मजबूत होती पार्टी। संजय मिश्रा जी आपका और मोनीश खान जी आपका इस चर्चा में शामिल होने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जिंदगी एक बदलाव का ही रास्ता कहा जाता है और खासकर अगर हम लोकतंत्र के मंदिर की बात करें तो पुजारी बदलता रहता है, भगवान वही रहता है। लेकिन नरेंद्र मोदी ने जिस तरह से विकास की बात की है, देश की जनता, खासकर अगर हम जम्मू कश्मीर की बात करें, झारखंड की बात करें, तो उसने भरोसा किया है और यही कारण है कि वहाँ पर एक बार फिर से कमल बुलंदी के साथ खिला है। आज के इस खास कार्यक्रम में इतना ही, लेकिन आप लगातार बने रहिए लेमन न्यूज़ के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।